तो मैं आशा करता हूं कि हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, जो देख रहे हैं, उन्हें ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिलता होगा। पशुपालन एक बहुत ही अच्छा व्यवसाय है। अभी बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड के लोग खास करके पशुपालन के बिजनेस को अपना रहे हैं। इसी क्रम में हम सीवान डिस्ट्रिक्ट के मरदापुर गांव में पहुंचे। एक पशुपालक हैं जो लगभग चार साल से पशुपालन कर रहे हैं। इन्हें क्या परेशानियां आई, क्या कठिनाइयां आई और किस तरह वो उससे उभर कर पशुपालन कर रहे हैं, अच्छे ब्रीड की गाय का नस्ल तैयार कर चुके हैं। तो इनसे मिलवाते हैं, सारी जानकारी लेते हैं। हमारे चैनल पर बने रहें। अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और
मेरा नाम शैलेंद्र कुमार सिंह उर्फ पप्पू सिंह है। मेरा घर सिवान जिला में पड़ता है, बरहन पंचायत में, बरहन पंचायत में है। मैं यहाँ करीब तीन चार साल से एक छोटा सा डेयरी फार्म कर रहा हूँ, जो कि अभी सीख ही रहा हूँ। थोड़ा थोड़ा अनुभव आज करीब दो तीन महीना से वो Krishipalak जो फ़ीड है वही खिला रहा हूँ, उसका रिजल्ट हमसे बहुत बहुत बढ़िया मिल रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
ट्रांजिशन भी हम चला रहे हैं, उसको एक, एक भैंस पर भी चलाए थे, एक गाय पर भी चला रहे हैं, उसका रिजल्ट हमको बहुत अच्छा मिल रहा है।
आप लगभग चार साल से पशुपालन कर रहे हैं, तो स्टार्टिंग कितने गायों से किए थे आप?
जी सर। स्टार्टिंग तो सर एक भैंस रहती थी, एक गाय रहती थी, घरेलू यूज के लिए रहती थी।
अच्छा अच्छा, मतलब घरेलू इसी तरह ग- अच्छा अच्छा,
अब हम इसको सोच रहे हैं कि विस्तार से इसको करें।
हाँ हाँ, नहीं जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि बहुत अच्छे नस्ल की गाय है।
यही
क्या ये गाय आपका यहीं परचेज किया हुआ है या अपना तैयार किया हुआ है?
नहीं, अभी सब अभी तो परचेज किया, अब हमारी बछिया तैयार हो रही है।
अच्छा, मतलब उसमें रिकॉर्डेड semen है अपने।
हाँ, रिकॉर्डेड सेक्सी वन सर वो बछिया लगी है, एक ठो और क्रॉस भी एक ठो है।
कितना दूध आपका टोटल हो जा रहा है?
दूध तो अभी हमारे पास सर तीस पैंतीस किलो हो रहा है।
अच्छा, ये कहाँ बेचते हैं?
यहीं पर सेलिंग हो जाता है दुकान में। हाँ, मेरा दुकान भी है छोटा सा, उसी में रख देते हैं, उसी में बिक जाता है।
लोकल बिक जाता है। क्या रेट भी? अच्छा, सब आसपास के लोग ले जाते हैं।
जी सर, पैंतालीस रुपये बिकता है।
क्या रेट बिकता है? और तीन साल के अनुभव में आपको क्या सबसे ज़्यादा समस्याएं आई?
पहले तो सर थनैली का समस्या हमारे पास था, थनैली तो करीब साल भर से ख़त्म हो गया, जैसे कि हरा चारा का हम उपलब्धि पूरा कर दिए।
हाँ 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 हाँ,
अब हमको समस्या एक क्या आता है कि रिपीटिंग का।
अच्छा अच्छा, रिपीट करने का,
जी, रिपीटिंग वाला समस्या हमारे पास यही रह गया, अब कोई समस्या नहीं है
तो उसके लिए क्या आपने निदान खोजा, रिपीटिंग जो रिपीट ना करे?
सर। रिपीटिंग के लिए वही आपका जो आता है रेप्रोमिल, वही चलाएंगे।
नहीं।
अभी मंगवाए थे, वो आए मंगाए नहीं, अब मंगाने का सोच रहे हैं कि मंगाए आपसे चलाएं उसको। और दाना खिला रहे हैं आपका, बहुत अच्छा उसका माने रिपोर्ट है, दूध भी अब बहुत बढ़िया कर रही है और खाने में भी थोड़ा थोड़ा दो चार दिन पहले थोड़ा दिक्कत की, लेकिन अब खाने में कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ही सूखे डाल देते हैं भूसा और डालकर खूब बढ़िया से खा लेती है।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा, इसी तरह खिला देते हैं। आप दाना कैसे खिलाते थे?
पहले सर हम पका कर खिलाते थे, लेकिन आपका जब फिर जब से खिला रहे हैं कच्चे खिला रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा अच्छा,
अरे कढ़ाई वढ़ाई रखे थे, खाते थे, <laughs> देखिए धो दिए कढ़ाई।
अच्छा, इसमें इसमें पकाते थे?
इसी में पकाते थे।
अच्छा अच्छा।
छोले सब व्यवस्था इसी में इसमें था। रख दिए इसको।
लेकिन अब इसको साफ बंद कर दिया, अब एकदम सूखा खिलाते इसमें मतलब कोई दिक्कत नहीं हो रहा है?
हाँ सूखा खिला रहे हैं। नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं आ रहा है।
जैसे ये जो गाय हम देख रहे हैं।
जी सर, ये मेरी फ़र्स्ट ब्याज में 20 किलो दूध की थी।
अच्छा
सेकंड में अब एक माह और रह गया है इसको बच्चा देने में।
अच्छा अच्छा। अभी इस पे क्या खिला रहे हैं?
इसको ट्रांजिशन चला रहे हैं अभी।
ट्रांजिशन फीड खिला रहे हैं क्या?
जी।
अच्छा। और सेकंड जो गाय है?
सेकंड ये फ़र्स्ट ब्याज की है बछिया, जर्सी नस्ल में है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
ये चौदह किलो दूध पर थी अभी, तीन माह हो गया इसका बच्चा देने देने देते हुए।
हम्म। हम्म। अच्छा, अभी कितना दूध है?
अभी इसको बारह किलो दूध है इसके पास, दोनों मिला मिलाकर।
दोनों टाइम मिला कर। अच्छा, इसके बगल में भी एक मवेशी देख रहे हैं।
ये भी है एक फ़र्स्ट ब्यात की बछिया ही है।
अच्छा अच्छा।
फ़र्स्ट ब्यात की ये अभी माने यो बारह तेरह किलो पर चल रही है अभी। दो तीन माह हो गया इसको बाद बच्चा देने हुए।
अच्छा।
इसका बच्चा था गुजर गया।
बच्चा बच्चा था।
हाँ ये ये सिक्स सीवन की एक बछिया है, यहाँ पे ये आबाद हो चुकी है।
ये अपने यहाँ का?
जी हमारे यहाँ का बच्छी है, बच्छी है ये।
अच्छा अच्छा।
ये एक जर्सी का है,
हम्म।
एक वो मेरी बछिया है, वो भी आबाद हो गई है।
अच्छा, ये भैंस है ना? ये भैंस अपने यहाँ की है?
जी जी नहीं, हाँ हमारे यहाँ का नहीं है, लेकिन खरीदे थे इसको पर साल।
अच्छा अच्छा।
तो पर साल ही हमको दस किलो दूध दिए, लेकिन ट्रांजेक्शन चलाए इसको तो चौदह किलो दूध दे रही है।
अभी
अभी चौदह किलो, तेरह किलो, चौदह किलो दूध है इसको।
मतलब इस बार पूरा ट्रांजिशन फीडिंग किसका, Krishipalak का खिलाया?
Krishipalak का चलाए थे और उसका फ़ीड भी उसी Krishipalak का चला रहे हैं।
हम्म।
इससे बहुत अनुभव है सर, कोई उसमें हमको कोई दूसरा चीज़ देना ही नहीं पड़ रहा है।
उसमें क्या आपको अनुभव दिखा? अच्छा, मतलब एकदम रिलैक्स होकर के बच्चा दे दी, दूध पे भी अच्छा।
हाँ हाँ, कोई दिक्कत ना, दूध पर भी अच्छा चल रही है सीधा।
टोटल गाय आपके पास कितनी है?
गाय या भैंस मिलाकर ग्यारह पशु है हमारे पास।
भैंस हम यहाँ जैसे देख रहे हैं लगभग तीन गाय।
भैंस पड़िया दो है, एक भैंस है।
अच्छा अच्छा, ये यहाँ अपने यहाँ की भैंस पड़ी।
जी, हमारे यहाँ की बच्ची पड़िया है, ये भी हमारे यहाँ का पड़िया है, हमारे यहाँ बच्चा दी है, हमारे यहाँ बड़ी पैदा हुई है।
अच्छा अच्छा। हम्म। ये जो है नस्ल में, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं तो।
अब सर इसका, इसकी माँ बारह किलो दूध करती थी।
हाँ हाँ।
हम यहीं का उस समय सीवन का अथी नहीं था, अमूरा का सीवन हम लोग यहाँ मिल नहीं रहा है एक नंबर, तो वही जो जनरल सीवन आता था वही दिलवाए थे, तो उसी से ये आबाद बच्चा दी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
मैंने कल इसको सीवन डलवाए हैं।
अच्छा अच्छा, अभी semen डलवाए हैं।
हाँ, कल से सीवन डलवाए हैं। ये तो अभी साल भर की हुई है, ये अभी तो पर साल की बच्ची है, साल भर की बच्ची है ये पड़ी है।
ओ। हम्म हम्म। अच्छा ग्रोथ है। तो भैंस को सेल भी करते हैं कि अभी?
नहीं, अब सेल नहीं करते हैं, अब सेल नहीं करना है। पहले करते थे, अभी अब सेल नहीं करना है। अब, अब हाँ, अपने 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 लिए रखना है।
अब अपना ही अपना ही रख।
वो यहाँ पर बनवाना है, ये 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 इस पर्सन पर बनवाना है।
कहाँ ये ये पोर्शन हम्म हम्म।
यहीं पर हमको लंबा यहाँ से बांस तक का एक सेट बनवाएंगे, आ यहीं पर बनवा कर खुला में मैंने रखने का विचार है।
हम्म। और यानी कि अभी तक का जो आपका अनुभव हुआ लगभग आपको समझ में आ गया कि पशुपालन में फायदा हो सकता है या नहीं।
जी जी जी, हाँ, हो सकता है इस पर लगाव किया जाए तो फ़ायदा है।
ऐसा बात नहीं है कि इसमें नुकसान है, लेकिन लगन चाहिए इसमें।
हाँ हाँ।
अब दस पशु है हमारे पास, हम आप अकेले सब करते हैं, एक पूरा आप अकेले करते हैं सारा काम, दोहना खिलाना सारा काम हम अकेले करते हैं।
पूरा अपना मतलब खिलाना वाह बहुत अच्छा। तब तो आपको मतलब मुनाफा में है इनकम।
हाँ अभी तो क्या मतलब कि तीन बार लाग रही है, पाँच पोसा रही है, उसमें मेंटेन हो जा रहा है, खा ले रहे हैं दो चार किलो दूध वही।
अच्छा तो उसी में मेंटेन हो जाता घर में हो रहा है।
हाँ
आई गोबर का क्या करते हैं जैसे यहाँ देख पा
गोबर हमारा अपना खेत है, उसी में डालते हैं।
पूरा खाद बना करके।
हाँ पूरा इसमें गड्ढा ही पुरसा भर, इसमें सारा मूत्र वगैरह सब आता है।
हम्म। अच्छा।
दो साल पर एक जैसी भी मंगाते हैं, तो लगे में फेंकना था, इस खेतवा में फेंकना था तो थोड़े फेंकवाए हैं, और अब जैसी भी मंगाएंगे एक दिन लोड करके सब खेत में डलवा देंगे।
हाँ हाँ। फ्यूचर में आपको कितने दिन में यहाँ पे फार्म जो है ओपन फार्म आपको एस्टेब्लिश करना है और कितने गायों के
अभी साल डेढ़ साल, साल भर लग जाएगा सर।
कितनी गाय का बनाएंगे आप फार्म?
दस गाय के बनाएंगे, दस से ज़्यादा नहीं बनाएंगे। दस गाय रहेंगे, उसके बाद बछिया उछिया जो रहेगी एक्स्ट्रा में रहेगी।
मतलब टोटल मिला करके लगभग 10 से 20 गाय जैसे अभी आपके पास जो है 10 गाय और बढ़ाएंगे।
हाँ बस, हाँ हाँ दस गाय बस।
वेटनरी का क्या सुविधा है इस क्षेत्र में?
वेटनरी का सर हमारे यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, डॉक्टर लोग हैं, जब फ़ोन किया जाता है तो आ जाते हैं सर, जो ट्रीटमेंट है कर करके।
semen का सिलेक्शन ये सब semen
सीवन का सेक्स सीवन सर यहाँ मिल नहीं पा रहा है, जब ज़रूरत पड़ता है तो नहीं मिलता है, पता करता है कि अभी हाई शॉर्ट हो गया है, नहीं है।
हम्म।
एक कैंप भी लगा था, उसमें हम गए थे तो इस प्रस्ताव भी रखे कि भाई सेक्स सीवन हम लोग को नहीं मिल रहा है, पहले बारह सौ तेरह सौ रुपये का यहाँ पड़ रहा है एक सेक्स सीवन अभी,
अभी अच्छा उपलब्धता हो जाती है ना उसके बाद भी नहीं?
अब वो उसके बाद भी नहीं मिल रहा है। नहीं, जब हमारी गाय मान लीजिए की ज़रूरत है, अब उसके लिए केन हम लोग रखेंगे तब ना होगा।
हाँ हाँ नहीं तो जो आपके एआई वर्कर हैं जो डॉक्टर हैं
पहले से एक्स्ट्रा नहीं मिल पा रहा है, कहते हैं कि दस दिन पहले कीजिए, हम क्या जानते हैं कि दस दिन पहले हमारे गाय हीट में आएगी कि नहीं आएगी।
हाँ नहीं स्पेशली अपने लिए आप बोल दीजिए कि हमारे लिए दो स्ट्रिप या तीन स्ट्रिप रख दीजिए, जो कभी भी ऐसा ज़रूरत हो तो हम बताएं तो कुछ अपना अरेंजमेंट।
हाँ ठीक है, दो गाय है, उस इस दोनों गैया में डलवाना है, वही सेक्स सीवन डलवाएंगे।
अच्छा abs का मिल जाता है ना?
हाँ A B S A B S A का है वो, ए बी एस ए का है।
अच्छा अच्छा abs का सूखा भूसा होता है उसका क्या प्रबंधन रहता है?
सूखा भूसा सीजन में हम ले लेते हैं, एक ही बार कोटा में ले लेते हैं साल भर का।
एक ही बार साल भर का क्या रेट आता है?
अभी हम लोगों के यहाँ तो दौरी करा लेते हैं अपना, जो भूसा जो गेहूँ कटता है उसी समय लोग गेहूँ दवा लेते हैं अपना ड्राइवर रख कर, और उसका भाड़ा दे देते हैं, बस हम ले लेते हैं भूसा।
हाँ अच्छा अच्छा मतलब यहाँ कम रेट में आपको मिल जाता है।
हाँ यहाँ कम रेट में मिल जाता है, भूसा के लिए दिक्कत नहीं है।
ऐसे मार्केट में क्या रेट बिकता है सीजन में?
अभी तो इस समय तो सीजन में तो सर छः सौ सात सौ रुपये क्विंटल बिकता है, इस समय तो शायद एक हज़ार से ऊपर हो गया है।
अच्छा अच्छा एक हज़ार सुबह। हरा चारा का क्या प्रबंधन है? कैसे
हरा चारा सर हम अपने लगाते हैं गरीब, तो अभी तो एक बीघा लगाए हैं और एक बीघा मोटा मोटी और लगाना है।
कितना कितना कट्ठा में लगाए हुए हैं? अच्छा अभी क्या चीज़ लगाने वाले हैं आप?
अब जई लगाए हैं।
अगर कोई नया पशुपालक नया करना चाहेगा इसको बिजनेस के रूप में तो उसको क्या सलाह देना चाहिए?
देखिए सर, ये बहुत मेहनत का काम है, सब किसी के बस की नहीं है।
हम्म
हम्म, इसमें चौबीस घंटा ड्यूटी देना है, हमारा बिछौना यहाँ खाना पीना सारा यहीं रहता है।
हम्म अच्छा अच्छा।
बहुत मेहनत का काम है, इसमें औसत का कोई गुंजाइशें नहीं है।
हाँ। हाँ, तो एक तो मेहनत करना है और दूसरा और क्या क्या सावधानी बरतना है जिससे उनको नुकसान ना हो।
हाँ, सावधानी में क्या, कब हमारी भैंस हीट में आ रही है, कब क्या उसको चाहिए, कब पानी चाहिए, कब खाना चाहिए, उसको टाइम टाइम से देना है।
हम्म हम्म। आपके ख्याल से पशुपालन में सबसे प्रमुख चीज क्या हुआ पशुओं को स्वस्थ रखने के लिए?
फीडिंग उसको खाना, जैसे हरा चारा तो एकदम कंपलसरी है, हरा चारा एकदम ज़रूरी है उनको, हरा चारा परमानेंट चाहिए बारह मास।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फीडिंग बढ़िया चाहिए। साल भर पहले हमारे हर दो महीना पर थनैली होता था, लेकिन हरा चारा का देन है कि आज तक तो अब थनैली हमारे पास से भागा है, हमारे पास थनैली अब नहीं आता है।
हम्म। अच्छा अच्छा। गायों में भी देख रहे हैं थोड़ा चमक है, सही है। यानी आप
जी, गाय भी हमारा लाइट में रहती है। कोई
यानी आपके हिसाब से हरा चारा का प्रबंधन बढ़िया से रहना चाहिए।
हरा चारा तो एकदम ज़रूरी है सर, हरा चारा नहीं रहेगा तो गाय नहीं रह पाएगी।
आप बहुत अच्छा जानकारी दिए हमारे चैनल पर आने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी सर धन्यवाद।